नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त बड़ी और अहम खबर से, जो कि मुरादाबाद से आ रही है, जहाँ पर 20 फीट गहरी खाई में बस गिरी है। और इस वक्त की बड़ी और अहम खबर जहाँ पर मुरादाबाद से खबर आ रही है, मुरादाबाद से दर्दनाक हादसे की खबर आ रही है, जहाँ पर पानीपत जा रही थी और इसमें करीब बस सीतापुर से हरियाणा के पानीपत जा रही थी और इस बस में करीब 100 से अधिक यात्री सवार थे। और वहीं इस वक्त तो आपको बताने करीब पाँच एंबुलेंस की मदद से यात्रियों को जिला अस्पताल भेजा गया। और वहीं आपको बता दें फिलहाल रामपुर और मुरादाबाद के जिला अस्पताल में घायलों का इलाज जारी है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर जो कि मुरादाबाद से है, मुरादाबाद में एक बस खाई में जा गिरी है, जहाँ पर ये दर्दनाक हादसे की खबर आ रही है और इसमें करीब 100 से अधिक यात्री सवार थे और इनमें करीब पाँच एंबुलेंस की मदद से घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। और अभी किसी के खबर नहीं आई है कि किसी इस हादसे में अभी कितने लोगों की हालत गंभीर है और कितने लोग अभी मृत पाए गए हैं। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर जहाँ पर एक दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है और आपको बता दें 20 फीट गहरी खाई में यात्री बस गिरी है, जिसके बाद करीब 100 यात्रियों को एंबुलेंस की मदद से अस्पताल में भर्ती कराया गया। और मुरादाबाद में यह दर्दनाक हादसा हुआ है, जिसमें करीब इस बस में करीब 100 से ज्यादा यात्री सवार थे और सारे यात्री घायल बता जा, बताए जा रहे हैं और इन घायल यात्रियों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। और आपको बता दें करीब पाँच एंबुलेंस की मदद से इन घायल लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिनका भी अस्पताल में इलाज चल रहा है। और वहीं आपको बता दें राहत और बचाव का कार्य वहां पर जारी है और काफी मशक्कत के बाद यात्रियों को इस खाई से निकाला गया। और आपको बता दें सभी यात्रियों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया और वहीं मौके पर पुलिस मौजूद है जो मामले की छानबीन कर रही है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर जहां पर मुरादाबाद में एक दर्दनाक हादसा हुआ है और इस दर्दनाक हादसे में 20 फीट गहरी खाई में बस जा गिरी है, जिसमें करीब 100 लोग सवार थे। और वहीं चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान captain cool Mahendra Singh Dhoni Indian Premier League IPL 2021 के दूसरे फेज की तैयारियों के लिए मंगलवार को चेन्नई पहुँच गए। यहाँ से धोनी टीम के बाकी सदस्यों के साथ यूएई रवाना होंगे, जहाँ 19 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच आईपीएल के ये दूसरे फेज के मैच खेले जाने हैं।
CSK के एक अधिकारी के अनुसार टीम में शामिल भारतीय खिलाड़ी 13 अगस्त को यूएई के लिए रवाना हो सकते हैं और CSK के फैंस ने धोनी के चेन्नई पहुंचने का सोशल मीडिया पर जश्न मनाया और CSK के सीईओ के एस विश्वनाथ ने बताया कि टीम में शामिल भारतीय खिलाड़ी जो भी जाने के लिए पूरी तरह तैयार होंगे वो 13 अगस्त को यूएई के लिए रवाना हो सकते हैं। और साथ ही उन्होंने कहा कि यूएई रवाना होने से पहले चेन्नई में टीम कैंप लगाया गया है। और धोनी की अगुवाई में CSK को टीम 19 सितंबर को मुंबई इंडियंस के खिलाफ अपने अभियान की शुरुआत करेगी और कोरोना मामलों के चलते लीग के स्थगित होने से पहले तक CSK की टीम सात मैचों में 10 अंकों के साथ पॉइंट्स टेबल पर दूसरे पायदान पर मौजूद थी। और वहीं आपको बता दें, इस साल मई में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान खिलाड़ियों और सपोर्ट स्टाफ में संक्रमण मामले मिलने के बाद भारत में खेले जा रहे आईपीएल को स्थगित कर दिया गया था। अब आप घर बैठे बैठे ही लर्निंग लाइसेंस और आरसी समेत परिवहन विभाग की कई सेवाएं का पा सकते हैं। दिल्ली सरकार के परिवहन विभाग ने इसके लिए नया सिस्टम बनाया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज इसकी लॉन्चिंग करेंगे और इस सिस्टम के तहत परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस के लिए स्किल टेस्ट और वाहन फिटनेस से जुड़ी सेवाओं के अलावा बाकी सभी सेवाओं को सिस्टम के दायरे में शुरुआत की गई है। और मौजूदा सिस्टम के मुताबिक लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आवेदक को आरटीओ दफ्तर जाना अनिवार्य नहीं होगा, लेकिन अब ऑनलाइन की लर्निंग लाइसेंस के लिए आवेदक टेस्ट दे सकते हैं। सिस्टम के तहत 30 से ज़्यादा फेसलेस सर्विस लॉन्च की जाएगी और फेसलेस सिस्टम की शुरुआत के बाद licence renewal, transfer of ownership, licence में एड्रेस चेंज, डुप्लीकेट लाइसेंस या आरसी जैसी सेवाएं अब घर बैठे मिल सकेंगी और डुप्लीकेट लाइसेंस और बाकी दूसरे डॉक्यूमेंट घर पर ही आ जाएंगे और डॉक्यूमेंट अपलोड भी किए जा सकेंगे। ऐसे लोग जो ऑनलाइन परीक्षा देने में असमर्थ है तो उनके लिए आरटीओ दफ्तर में आकर परीक्षा देने का ऑप्शन भी खुला रहेगा। और फेसलेस स्कीम की शुरुआत के बाद आवेदक को केवल परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ड्राइविंग टेस्ट देने ही होगा। और आपको बता दें, इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल करने वाले और परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने कहा कि 11 अगस्त को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल फेसलेस स्कीम को आधिकारिक तौर पर लॉन्च करने वाले हैं। और परिवहन मंत्री ने आगे कहा कि लॉन्च की तैयारियों और स्कीम के ट्रायल को लेकर सभी 13 आरटीओ अधिकारियों के साथ बैठक भी की है।
और वहीं मध्य प्रदेश विधानसभा ने मंगलवार को मध्य प्रदेश आबकारी विभाग संशोधन विधेयक 2021 को पारित कर दिया है। इसमें जहरीली शराब के सेवन से हुई मौतों से संबंधित मामलों में मृत्युदंड और आजीवन कारावास की सजा का प्रावधान किया गया और इस विधेयक में 20 लाख रुपए के जुर्माने का भी प्रावधान किया गया। राज्यपाल द्वारा मंजूरी मिलने के बाद ये कानून बन जाएगा। और हाल ही में मंदसौर और इंदौर में कथित रूप से जहरीली शराब पीने से कम से कम 12 लोगों की मौत हुई थी और इसमें सरकार ने बड़ा कदम उठाया है और जहरीली शराब से संबंधित अपराधों के लिए दंड का प्रावधान है। अगर जहरीली शराब के सेवन से किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो इस अपराध के लिए दोषी आजीवन कारावास या मृत्यु दंड और कम से कम 20 लाख जुर्माने का प्रावधान किया गया। और उन्होंने इसमें कहा गया कि सेवन से शारीरिक क्षति होने पर पहली बार में न्यूनतम दो वर्ष और अधिकतम आठ वर्ष तक का कारावास और न्यूनतम दो लाख रुपए तक का जुर्माना और दूसरी बार अपराध करने पर न्यूनतम दस वर्ष और अधिकतम चौदह वर्ष तक का कारावास और वहीं न्यूनतम दस लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है। और वहीं अधिकारियों ने बताया कि इस तरह मानवीय उपयोग के लिए अनुपयुक्त अपरिमित मदिरा मिलने पर पहली बार में न्यूनतम छः महीने और अधिक छः वर्ष तक का कारावास और न्यूनतम एक लाख रुपए का जुर्माना, दूसरी बार अपराध करने पर न्यूनतम छः वर्ष और दस साल तक का कारावास और न्यूनतम पाँच लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया। और उन्होंने आगे कहा कि किसी आबकारी अधिकारी द्वारा किसी भी ऐसे व्यक्ति को जो अधिनियम के अंतर्गत कर्तव्य निष्पादन में बाधा डाले या हमला करे, उसे गिरफ्तार भी किया जा सकेगा। के कई जिलों में बाढ़ का कहर देखने को मिल रहा है और वहीं गंगा, यमुना के अलावा कई नदियाँ खतरे के निशान से भी ऊपर बह रही हैं और प्रयागराज में गंगा और यमुना आज खतरे के निशान से तकरीबन एक मीटर ऊपर बह रही है। इसके साथ ही टोंस और ससुर कदेरी जैसी नदियाँ भी अपना दायरा तोड़कर सड़कों और रास्तों और गाँव और खेतों में तबाही मचा रही है। वाराणसी में भी बाढ़ के कारण हालत खराब है। अब मारुति नगर, जानकी नगर, सामने घाट, अस्सी घाट समेत फरूना पार के दर्जनों मोहल्लों में गंगा का पानी घुस चुका है। और इसके अलावा कानपुर और बांदा जैसे कई जिलों में भी बाढ़ से हाहाकार मचा हुआ है। मौसम विभाग के अलर्ट ने लोगों की टेंशन और भी बढ़ा दी। और वहीं मौसम विभाग के माने मौसम विभाग की ओर से कहा गया है कि अगले तीन दिनों के दौरान राज्य के विभिन्न हिस्सों में लगातार भारी बारिश होने का अलर्ट जारी किया गया और वहीं चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी, बलरामपुर और आसपास के क्षेत्र में भारी बारिश होने के आसार भी जताए गए। और वहीं राजस्थान और मध्य प्रदेश में भारी वर्षा के बाद चंबल, बेतवा और अन्य स्थानीय नदियों में जल स्तर बढ़ने की वजह से हुई है। और उन्होंने आगे बताया कि राज्य के 22 जिलों में चार सौ छियासठ गांव जल स्तर बढ़ने के कारण प्रभावित हुए, जिसमें बाढ़ राहत का कार्य चल रहा है। और वहीं यूपी सरकार ने बचाव कार्य में 1133 नाव लगाई है, जबकि प्रदेश में नौ सौ छिहत्तर बाढ़ चौकियां स्थापित कर दी गई और बाढ़ क्षेत्रों में 409 मेडिकल टीम गठित की गई, जो बाढ़ में फंसे लोगों को इलाज की सुविधा प्रदान करने में जुटी है। जल शक्ति मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह को बाढ़ राहत कार्यों की समीक्षा के लिए लगाया गया और एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ने 536 लोगों को बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों से सुरक्षित निकालकर राहत शिविरों में पहुंचाया है और एनडीआरएफ टीमों को प्रदेश के 9 जिलों में लगाया गया। और इसके अलावा चंबल नदी और यमुना नदी के में आई बाढ़ के कारण जालौन की माधोगढ़ तहसील और कालपी के 5 ग्रामों का संपर्क टूट गया और इन गांवों में फंसे परिवारों को वायुसेना के 2 हेलीकॉप्टरों की मदद से राहत सामग्री वितरित की गई। लोकसभा में शांति और राज्यसभा में जो क्रांति मंगलवार को दिखी वो आज पलट सकती है। राज्यसभा में आज ओबीसी आरक्षण बिल पेश किया जा सकता है। राज्यसभा में आज क्या होगा और इसकी क्या बनेगी कल लोकसभा में मिल गई थी और विपक्ष ने इस बिल पर सरकार का तो समर्थन किया है, लेकिन साथ ही ये भी ध्यान रखा कि विरोध का सुर भी ऊंचा रहे। दरअसल कई राज्यों में चुनाव भी हैं और खासकर यूपी, उसमें ओबीसी आरक्षण बिल का बीजेपी को फायदा हो सकता है और ये डर भी विपक्ष के मन में है। लोकसभा में जो मन में था वो जुबान पर भी आया, लेकिन यही दल संसद के अंदर और बाहर राज्यों में 50% आरक्षण कैप को हटाने की मांग कर रहे हैं। इस टकरार के पीछे सत्ता का इकरार है और हर राज्य चुनावी समर में ओबीसी वोटरों को लुभाने और अपना वोट बैंक बनाने की तैयारी में है। और क्योंकि वहां चुनाव होने हैं और यूपी की कुल आबादी में 45% ओबीसी है, इसमें से सबसे ज़्यादा करीब 10% यादव है। ओबीसी में यादव के बाद सबसे ज़्यादा 5% कुर्मी और करीब 4% लोधी हैं। और सभी दलों की नज़र इन्हीं लोगों पर है, क्योंकि 2017 के चुनाव में इस ओबीसी वोट बैंक ने बड़ी भूमिका निभाई थी। अलग-अलग जातियां खुद को पिछड़ा वर्ग में शामिल करने की मांग कर रही है। उन्नीस सौ तिरानवे से केंद्र और राज्य सरकारें दोनों ही ओबीसी की अलग-अलग लिस्ट बनाते हैं।
2018 के संविधान संशोधन के बाद पुरानी व्यवस्था समाप्त हो गई थी और इस बिल के पास होने के बाद दोबारा से पुरानी व्यवस्था लागू हो जाएगी, चाहे सरकार हो या विपक्ष या फिर क्षेत्रीय पार्टियां, हर किसी की कोशिश खुद को ओबीसी वर्ग का बड़ा हितैषी साबित करने का है, क्योंकि इसके साथ इस सत, इस साथ के बिना सत्ता की आंच बहुत कमजोर हो जाती है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मंगलवार को कहा कि उनकी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता अमेज़न को सुशासन देना और सूचना प्रौद्योगिकी के उपयोग से घर बैठे सरकारी विभागों की समस्त सेवाओं की पहुंच उन तक कराना है। गहलोत ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि सभी विभाग इस साल 2 अक्टूबर तक अपनी समस्त योजनाओं और कार्यक्रमों की जानकारियां जन सूचना पोर्टल पर साझा करें। और उन्होंने आगे कहा कि उन्होंने आगे कहा कि सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग कर पारदर्शिता और सुशासन के लिए ऐसी पहल करने वाले राजस्थान पहला राज्य होगा। मुख्यमंत्री गहलोत मंगलवार शाम को सूचना प्रौद्योगिकी और संचार विभाग की समीक्षा बैठक को संबोधित कर रहे थे और मुख्यमंत्री ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्र के युवाओं और विद्यार्थियों में उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए शैक्षिक संभाग स्तर पर उद्भावन केंद्र स्थापित किए जाने और स्कूल स्तर पर स्टार्टअप गतिविधियों को प्रोत्साहन दिया जाए। और मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि एक सौ इक्यासी हेल्पलाइन पर शिकायत करने वाले लोगों को बेहतर तरीके से संतुष्ट किया जाए। और उन्होंने आगे कहा कि इसमें विभिन्न स्तरों पर निगरानी की पुख्ता व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। और आगे उन्होंने लिखा कि सूचना प्रौद्योगिकी विभाग ने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान कोविड प्रबंधन में अहम भूमिका निभाई। मुख्य सचिव निरंजन आर्य ने कहा कि सुशासन को निचले स्तर तक पहुंचने के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग महत्वपूर्ण होता जा रहा है।